कि मैजनत सीडियों के तरह होती है और भागय लिफ्ट की तरह है लिफ्ट किसी भी समय बंध हो सकती है लेकिन सीडियां हमेशा उचाई की होरी लेजाती है तो आप अपनी मेजनत से भागय को बदल सकते हो लेकिन यह आप पर डिपेंड करता है कि आप महनत करना चाहोगे या भागय पर विश्वास लेकिन महनत कर लोगे तो भागय आप खुद बखुद बदल सकते हो तो महनत कीजिए और महनत आपको हमेशा उचाए की और ही लेके जाएगी हेलो एवर्यवन आज इस वीडियो में हम क्लास सेवन के एंसी आटी की बुक की चैप्टर वन इंटीजर्स के बारे में जानेंगे तो यह इंट्रोडेक्शन वीडियो है जिसमें हम जानेंगे कि इंटीजर्स होते क्या है नमबर लाइंग पे नहें रिप्रेजेंट करना इनके बारे में जानना मतलब जो exercise में कॉशिंस आएंगे तो उसके type के कॉशिंस को हम पहले solve कर लेंगे introduction में समझ लेंगे फिर exercise solve करेंगे तो आईए शुरू करते हैं तो मेन सबसे पहले यह आता है कि इंटीजर्स है क्या इंटीजर्स होता क्या है तो basically हम कहेंगे कि इस साइड नंबर जाते हैं right side उन्हें हम कहते हैं positive integers तो right side कौन-कौन से नंबर जाएंगे one two three four and so on ये आगे चलता जाएगा number का series तो जो इस साइड नंबर जा रहे हैं वो है positive integers अब देखिए zero के जो इस साइड नंबर जाएंगे यानि कि left side उन्हें कहते है negative integers अब negative integers में कई बार क्या गलती कर देते हैं जब हमें negative integers जैसे रिप्रेसिंट करना रहता है जीरो के इस साइड और जीरो के उस साइड पोजिटिव integers लिखने होते हैं तो क्या कर देते हैं यहां से शुरू करते हैं minus one minus two minus three तो यह रोंग है हमें ऐसे नहीं करना है तो करना क्या है करना यह है कि जो negative integers होते हैं उन्हें कहां से शुरू करेंगे जीरो है ना तो जीरो के left side मतलब यहां से minus one minus two minus three और minus four और यह भी इसी तरह आगे चलता जाएगा तो यहां पर एक चीज नॉटिस कीजिए कि जो positive integer और negative integer है जीरो के right side और left side वह infinite है मतलब वह कितने भी numbers तक जा सकते हैं द्यार infinite तो यह आपको clear होना चाहिए अब यहां पर देखिए जो जीरो है वो ना ही positive है और ना ही negative लेकिन फिर भी वो एक integer है ओके तो यह clear हो गया कि integer number कौन-कौन से होते हैं अब यहां पर देखिए कि जो fraction में number होता है जैसे minus six upon three तो यह एक integer नहीं है decimal में number दिया हो 8.4 तो यह भी एक integer नहीं है तो यह याद रखिए कि fraction में दिया हो डेसिमल में दिया हो तो वह इंटीजर नहीं है इंटीजर कौन-कौन से number से integer जो जीरो से राइट साइट चलते हैं 12345678910 और जो जीरो के left side माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3 तो दे यह सब जो है वो इंटीजर है अब हम सीकते हैं कि इंटीजर को नमबर लाइन पर आप कैसे रिप्रेसेंट कर सकते हो तो नमबर लाइन कैसी होती है नंबर लाइन को हम पहले द्रॉ कर लेते हैं तो नंबर लाइन होते हैं ऐसे पूरी एक और यह आगे तक चलती जाती है नंबर लाइन भी infinite होती है तो यहाँ पे integers जहीं हमाग हरते होते हैं तो जो 0 होता है वो Middle में होता है 0 हमेशा Middle में होता है और जो इस साइड मतलब की राइट साइड में positive integers नमबर होते हैं ओकी, राइट साइड positive integers और लेफ्ट साइड यानि इस साइड negative integers होते हैं तो यह आपको क्लियर की जो number line होती है उसके अंदर middle में 0 होता है और राइट साइड positive integers हम mark करते हैं और लेफ्ट साइड 0 के हम negative integers mark करते हैं ओके, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं जैसे 1, 2, 3, 4 ओके, इस साइड दे आजाएगा minus 1, minus 2, minus 3 and minus 4 तो यह इस तरीक ऐसे number line है जिसके अंदर हमने ऐसे integers को mark कर दिया है अब आप कहेंगे कि 0 के यह positive integers हम देखिए positive integers है तो अगर आप plus का sign लगाना चाहें तो लगा सकते हैं लेगन अगर आप बिना plus के sign के इसे represent करेंगे तो दो भी यह positive integers ही रहेगा लेकिन जो negative integers होते हैं इनके आगे हम minus का sign लगाते हैं रिप्रेजन करने के लिए तो number line पे हम integers को ऐसे represent करते हैं अगर आप से पूछा जाए कि आप minus 3 को mark कीजिए integer की number line पे तो क्या करेंगे देखेंगे कि minus 3 कहा पे है और यहां पे है minus 3 पूछा जाए 4 को mark कीजिए अब यहां पे only 4 बोला है ओके तो क्या करेंगे यह negative तो है नि 4 only तो यह है एक positive integers तो आप यहां पर मार्क कर देंगे अगर आपसे माइनस 7 मार्क करने को कहरा जाए तो आप कहेंगे कि मेरी नंबर लाइन जो है वो तो यही तक है 4 तक तो क्या करतेंगे तो हम यह करेंगे कि जो आपकी नंबर लाइन होती है उसे आगे माइनस 7 माइनस 7 गर सकते हैं तो इस तरीकेर से आप नंबर लाइन पर कर सकते हैं यहां पर क्लिया ओना चाहिए तो आईये अप हैं कि अधा है कि सबसे खोड़े नंबर निखना और बड़ेता की साइट सिर्डाइब यह यही है लेकिन थीज़ी ही थोड़ा से चींज क्या होता है तो यहां पर यहां पर चीज लेखें होने पूसिटिव इंडिजर से भीषा होते हैं लेह ईंधर gossip negative integers में-8 या हम कोई भी बड़ा नमबर दे लो मतलब माइनस में जितना भी बड़ा नमबर होगा वह सबसे छोटा होगा अगर आप minus 52 और minus 1 को compare करोगे तो minus 52 जो है वो minus 1 से छोटा है वो minus 1 उसे बड़ा है लेकिन जो positive integers होते हैं वो हमेशा किस से नेगिटिव इंटिजर से बड़े होते हैं अब अगर हमें यह सेंडिंग ओडर में लिखना हो तो क्या छोटे से बड़ा तो सबसे छोटा नमबर यहां पर कौन सा होगा सबसे छोटा होगा माइनस एट कहींगे माइनस फॉर भी तो है देखी जैसा अभी मै माइनस ईट देन उससे बड़ा माइनस फोर देन उससे बड़ा वान डेन टू एंड ऐसे शोटा होगा माइनस एड तो अगर कोई ब्रम सॉल्फ करने को आती है तो यह याद रखी कि जब negative numbers होते हैं उसमें जो सबसे बड़ा number अगर minus 10 और minus 2 को compare तर होगे तो minus 10 छोटा होगा और minus 2 बड़ा तो इस तरीकी से आप ascending and deciding की problems को solve कर सकते हो आई ये आप दीखते हैं integers की adding और subtracting यानि की addition and subtraction तो integer के addition subtraction में ही बहुत ज्यादा गलती होती है जब caution पूछा जाता है तो आपको इसमें चार basic चीज़े याद रख लेनी है addition और subtraction की integers में अगर आपने ये चार चीज़े अच्छे से याद कर ली ये अच्छे से समझ ली तो integers का addition और subtraction का कोई भी प्रोब्लम आएगा आप उसे solve कर देंगे और ये जो चार basic चीज़े हैं ये आप जब तक भी आगे classes में चाहेंगे तो भी आपको ये याद रखनी है मतलब integer के chapters में ये फोर चीज़े बहुत ही जरूरी है तो आईए देखते हैं ये फोर चीज़े कौन-कौन सी है एडिशन और subtraction की तो यहां पर देखिए जब कोईशन में दिया जाए एक हो प्लस का और एक माइनस का जब प्लस माइनस हो तो हो माइनस होगा अब यह यारा की प्लस माइनस हो तो है माइनस होगा एक नंबर प्लस का दिया हो और इसके आगे एक नंबर मानस का मतलब ऐसे प्लस सेवन.-5 तो यहां पर देखिए यह प्लस है यह माइनस है तो जब Wijंशन माइनस करेंगे मतलब 7-4 करेंगे यहां पर आपको clear होना चाहिए आप देखिए जब जो आपका answer आएगा उसके आगे आप उसी का sign लगाएंगे जो number बड़ा है मतलब plus 7 और minus 4 है तो यहां पर 7 जो है वो बड़ा है 4 से तो इसके आगे plus का sign है यानि positive integer तो आप उसके आगे plus लगा सकते है या plus नहीं लगाएंगे तो भी वो एक positive रहेगा लेकिन अगर यह होता minus 7 और यह होता plus 4 तो देखे minus plus भी minus ही होगा plus minus होगा लेकिन जो आपका answer आएगा minus 7 plus 4 तो इसे हम minus ही करेंगे लेकिन जो answer डिकल कर आएगा उसके आगे जो बड़े नंबर के आगे sign रहेगा वो लगाएंगे यानि यहाँ पे 7 बड़ा है इसके आगे minus है तो जो आपका answer आया उसके आगे आप minus लगाएंगे जैसे जब हम 7 minus 4 कर देंगे तो आएगा 3 तो जैसे हमने पहला देखा था जिसमें plus में 7 था minus में 4 तो यह 3 होता लेकिन अभी क्या है minus 7 plus 4 है तो यह क्या होगा 7 बड़ा रंबर है उसके आगे minus है तो यह minus 3 answer होगा तो यह आपको यहाँ पर याद रखना है कि जब minus plus होता है तो minus होगा या plus minus तो भी minus यह याद रख लेजिए plus minus is equal to minus minus plus is equal to minus यह हो गया अब आते हैं अगले पर कि तीसरा क्या है तीसरा यह है कि जब minus minus दिया हो तो plus होगा यह याद रखिए जब minus minus question दिया हो तो plus होगा अब वो कैसे minus 5 और फिर दिया हो minus 5 तो आप यह आप इसे subtract नहीं करोगे यह माइनस माइनस है तो यह माइनस माइनस प्लस हो जाएगा यह याद रखो तो यह हो जाएगा 10 ओके फिर आप इसके आगे कौन सा साइन लगा होगे जो नंबर बढ़ा दोनों ही minus के हैं तो इसके आगे minus का sign लग जाएगा तो यह तरीके से आप ऐसे question को solve करोगे अगर minus माइनस में number दिया हो अब 4 क्या होता है चोथा होता है plus plus दिया हो तो अगर plus plus दियाोगा तो आप plus ही करोगे हाँ plus दिया तो simple है अगर plus plus दिया हो तो plus करना है minus minus तो भी प्लस करना है तो अगर आपको ऐसे Confusion लगता है कि माइनस प्लस माइनस माइनस प्लस माइनस माइनस तो आप सिम्पल से चीज़ याद कर लो कि जो होते हैं सिम्बल प्लस और माइनस के जब अलग-अलग हो प्लस माइनस मतलब डिफ्रेंट हो तब तो करना है माइनस जब सेम तब करना है प्लस तो देखो यहां पे पगड़ने रहे है न तो माइनस- माइनस करना है और यह・ सिम्पल सी चीजे है इसे यार कर लो तो यह फोर बेसिक से इंटीचर को एडिशन और सब्ट्रेक करने के चीजे हैं इन्हें याद करणों इंटीचर के जितने भी चैप्टर पढ़ो गया आगे की क्लासेस में और इसमें भी तो आपको यही आएगा यह में चीज है तो वीडियो अची लगी तो वीडियो को आएगे मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ धन्यवाद